Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग दो टॉपिक पर बात करेंगे, एक तो accessibility वॉल्यूम और मीडिया वॉल्यूम, और दूसरा आपका जो आंसर और डिक्लाइन जो फीचर होता है एंड्रॉयड में, मतलब कॉल आने पर आंसर और डिक्लाइन आपको करना, ये कितने आप लोगों के तरीके अवेलेबल है, मीडिया वॉल्यूम accessibility वॉल्यूम के लिए भी कितने तरीके अवेलेबल है, वो आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो जो हमारे बेसिक यूज़र्स हैं, जिन लोगों को समस्या होती है, वो लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और जो लोग नहीं जानना चाहते वीडियो को स्किप कर सकते हैं। आप लोग जानते हो कि ये चैनल हर एक चीज़ों पर जो है फोकस करता है, तो बेसिक यूज़र्स के लिए भी जो है हम लोग को ध्यान देना पड़ता है और सारी चीज़ें जो है क्लियर करनी होती है। तो यहाँ पर ये चीज़ों का बहुत सारे लोगों को जो अभी भी कन्फ्यूजन है कि accessibility वॉल्यूम, मीडिया वॉल्यूम और कॉल आंसर के लिए क्या-क्या फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें जिन लोगों को जानना है, और जिन लोगों को नहीं जानना है वीडियो को अभी स्किप कर सकते हैं। लेकिन जाते समय वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ये जानकारी सबको मिले इसीलिए इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप एक screen reader यूज़र हो तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, क्योंकि इस चैनल पर जो वीडियोज़ आती है वो screen reader के साथ आती है, तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। और यहाँ पर आप लोग जो है इस वीडियो को सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मीडिया वॉल्यूम और accessibility वॉल्यूम को लेकर। तो दोस्तों दो तरह के जो है फ़ोन पे हम फोकस करेंगे, एक तो सैमसंग डिवाइसेस और अदर डिवाइसेस। तो यहाँ पर सैमसंग डिवाइसेस और अदर डिवाइसेस की जहाँ तक बात है, तो जब आप जो है नॉर्मल अपना फ़ोन में कोई मीडिया प्ले कर रहे हो या फिर कोई भी जो है सॉन्ग आपने प्ले करके रखा हुआ है, तो अगर उस टाइम पे किसी TalkBack की या किसी screen reader की आवाज़ नहीं आ रही है तो आपका मीडिया वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा। ये सभी डिवाइसेस में होता है, सैमसंग डिवाइसेस में भी और अदर डिवाइसेस में भी, है ना। और यहाँ पर जब आपका कोई सॉन्ग भी अगर प्ले हो रहा है और उस समय पर आप अपने TalkBack के साथ भी आपके TalkBack भी कुछ रीड कर रहे हैं, TalkBack कुछ बोल रहा है, तो जब आप वॉल्यूम बटन को प्रेस करोगे तो आपके TalkBack की आवाज़ कम या ज़्यादा होगी, है ना। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है कि जिस समय जिस समय पर जो चीज़ जो बोले बोलेगी उस समय पर वो चीज़ का आवाज़ कम या ज़्यादा होगा, है ना। ये सैमसंग के डिवाइसेस के साथ साथ होता है। कई अदर डिवाइसेस में जहाँ तक बात है तो जो चीज़ अब आपको अगर मीडिया वॉल्यूम या accessibility वॉल्यूम कम ज़्यादा करना है तो मीडिया वॉल्यूम आपको आपका नॉर्मल जो है वॉल्यूम बटन को अप डाउन वाला जो वॉल्यूम बटन है उसको प्रेस करना है तो मीडिया वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा। और अगर आपको accessibility वॉल्यूम कम ज़्यादा करना है अदर डिवाइसेस में, है ना, जैसे रेडमी, वीवो या फिर रियलमी, ये सब जो डिवाइसेस है, है ना, नोकिया या फिर जो भी आपके डिवाइसेस है, अदर डिवाइसेस, उसमें अगर आपको accessibility वॉल्यूम कम ज़्यादा करना है तो उसके लिए आपको जो है आपकी फिंगर स्क्रीन पर रखनी है और मीडिया वॉल्यूम जो है मतलब जो वॉल्यूम बटन्स है उसको अप या फिर डाउन आप लोगों को करना है, तो उससे आपकी accessibility वॉल्यूम कम या ज़्यादा होगी। लेकिन सिर्फ अगर आपको मीडिया वॉल्यूम कम ज़्यादा करना है तो डायरेक्ट आपको बटन्स प्रेस करने हैं वॉल्यूम अप डाउन वाले, तो आपका मीडिया वॉल्यूम जो आपके सॉन्ग्स या फिर जो आप रिंग मतलब जो आप जो भी ऑडियोज़ वगैरह प्ले करने वाले हो उनके जो मीडिया वॉल्यूम है वो वॉल्यूम कम होगी। लेकिन TalkBack की वॉल्यूम अगर आपको कम करनी है या screen reader की वॉल्यूम कम करनी है तो स्क्रीन पर आपको एक बार टच करना है, फिंगर रखे रखना है, है ना। स्क्रीन पर आप फिंगर रखे रखोगे और अप या डाउन, है ना, अगर कम करना है तो डाउन और बढ़ाना है तो अप वाली वॉल्यूम की आपको प्रेस करना है, तो इससे आपका accessibility वॉल्यूम कम या ज़्यादा होगा। ये दो अलग अलग तरीके हैं, है ना। और अब यहाँ पर जो है आप अगर आपका TalkBack बंद है तो आपका डायरेक्ट जो है वॉल्यूम बटन से अप या डाउन मीडिया वॉल्यूम ही कम ज़्यादा होगा। अब अगर किसी का मीडिया वॉल्यूम नहीं हो रहा है तो वहाँ पे आप सेटिंग में जाके रिंगटोन वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो, है ना। उससे भी जो है सारे जो वॉल्यूम्स है वो एडजस्ट हो जाते हैं मीडिया वाले। किसी किसी फ़ोन में ये सेटिंग होती है, है ना। और यहाँ पर सैमसंग के डिवाइसेस में ऐसा होता है कि आप अगर जो भी चीज़ें प्ले करो, जैसे हमने स्टार्टिंग में बताया, जो भी चीज़ें प्ले हो रही है वो वॉल्यूम आपका कम ज़्यादा हो जाता है सैमसंग के डिवाइसेस में। screen reader जो है मैंडेटरी नहीं है। अगर आपका TalkBack बोल रहा है वॉल्यूम डाउन प्रेस करें तो TalkBack की वॉल्यूम कम हो जाएगी। अगर रिंगटोन या कोई सॉन्ग प्ले हो रहा है तो वॉल्यूम बटन पर आप प्रेस करोगे तो कम ज़्यादा वो होगा, है ना। तो ये चीज़ें हैं। अब हम लोग बात करेंगे कॉल को आंसर या फिर डिक्लाइन करने वाली। तो सैमसंग के फ़ोन में तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको सेटिंग मिल जाती है, है ना। दो तरह की सैमसंग में तरीके हैं। एक तो TalkBack का तरीका आप यूज़ कर सकते हो, स्क्रीन पर डबल टैप कर दो, सीधे आपका फ़ोन रिसीव हो जाएगा। प्ले पॉज वाला अगर जैसे आपने रखा रख, रख रखा है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट रखा हुआ आता है, है ना। या फिर आप सैमसंग के फ़ोन में जो है answering and ending call setting search करोगे, सर्च में जाके यूनिवर्सल सर्च जो होता है हमने बनाया था वीडियोज़ पर, उस पर जाके आप वॉल्यूम अप बटन पे कॉल को आंसर करने वाला फीचर आप एक्टिवेट कर सकते हो सैमसंग यूज़र्स, है ना। तो ये कुछ सेटिंग्स है। उसके बाद जो है अगर आपने अपने सैमसंग के फ़ोन में गूगल फ़ोन को इंस्टॉल किया है तो टू फिंगर स्वाइप अप से आप इस, इस फ़ोन को जो है आए हुए फ़ोन को आंसर कर सकते हो। दूसरी चीज़ यहाँ पर अगर आपका अदर डिवाइस है, कोई अदर डिवाइस है, उसमें अगर आप कर रहे हो तो नॉर्मल आपको दो फिंगर डबल टैप वाला जेस्चर काम करेगा। गूगल फ़ोन अगर आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट है तो उसमें स्वाइप अप स्वाइप डाउन से कॉल आंसर और डिक्लाइन होगा। मतलब स्वाइप अप करोगे दो फिंगर से तो कॉल आंसर होगा, स्वाइप डाउन करोगे तो कॉल डिक्लाइन होगा। तो ये ये फीचर्स है जेस्चर से। बाकी अदर डिवाइसेस में आप वॉल्यूम बटन से सेट नहीं कर सकते आंसर को, है ना। आपके फ़ोन में गूगल फ़ोन नहीं है, गूगल फ़ोन को इंस्टॉल कर सकते हो। इसे दो फिंगर से स्वाइप अप, दो फिंगर से स्वाइप डाउन करोगे तो आपका कॉल आंसर और डिक्लाइन होगा। दो फिंगर से स्वाइप अप करने पर कॉल आंसर हो जाता है, डिक्लाइन करने के लिए स्वाइप डाउन करना होता है। ये गूगल फ़ोन होने पर ही ये तरीका काम करेगा। अगर गूगल फ़ोन नहीं है तो आप नॉर्मल TalkBack का जो जेस्चर मिलता है, TalkBack सेटिंग में जेस्चर में जाइए, वहाँ पर आपको प्ले पॉज मीडिया वाला जेस्चर सेट करना है किसी भी एक जेस्चर पे, और वो जेस्चर परफॉर्म करने पर आपका कॉल आंसर हो जाएगा। तो ये काफ़ी आसान तरीका है। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आप लोग अपने माइंड में रखोगे और इन सब फीचर्स का यूज़ करोगे और इस वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर करोगे। अगर ये वीडियो पसंद आया, आप लोगों को अच्छा लगा है तो ज़रूर वीडियो को सभी के साथ शेयर करें। बेसिक यूज़र तक ये वीडियो ज़रूर पहुँचाए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Telegram WhatsApp group about page में जाके जुड़ सकते हैं और tech assistant for blind dot com पर विजिट ज़रूर करें। मैं था जीतू राज, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।